नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज़ पर। मैं हूँ आपके साथ स्वाति सिंह। आशा करते हैं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चलिए, हम आपके लिए कई सारी वीडियोस लेकर आते हैं जो आपकी सेहत पर असर भी डालती हैं, जो आपकी सेहत ठीक करने के लिए शायद काफी असरदार होती होंगी। अगर हाँ तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए आज का टॉपिक आपको बता देते हैं जिससे शायद आपको मदद मिल जाए। जी, आपको बता दें कि आइसक्रीम हम सबकी फेवरेट होती है। हम सभी को आइसक्रीम खाना बेहद पसंद होता है। शादी हो या फिर रात की क्रेविंग हो, हम सब आइसक्रीम के दीवाने रहते हैं। चाहे बच्चे हो या बड़े हों, आइसक्रीम खाना किसे पसंद नहीं होता। आपको, आपके बच्चों को या फिर आपसे जो बड़ी उम्र के लोग होंगे उनका भी कभी ना कभी आइसक्रीम खाने का मन तो जरूर कर जाता होगा। यहाँ तक कि आइसक्रीम खाने में हम ये भी नहीं देखते कि सर्दी में खा रहे हैं या गर्मी में, कभी भी आइसक्रीम के शौकीन लोग आइसक्रीम खाने के लिए तैयार रहते हैं। नाम सुनते ही किसी के भी आ, साफ तौर में मुंह में पानी आ जाता है कि आइसक्रीम खाना लोगों को काफी पसंद होता है। चाहे भूख लगी हो ना लगी हो या पेट भरा हो, तब भी आइसक्रीम खाने का मन करता ही है। सर्दी, गर्मी, बरसात, आइसक्रीम हर सीजन में किसी को भी पसंद आ जाती है और आइसक्रीम इंसान खा लेता है। लेकिन आज हम आइसक्रीम की बात क्यों कर रहे हैं? जी हाँ, आपको बता दें कि आज आइसक्रीम की बात करना इसलिए जरूरी हो गया है क्योंकि जो चीज आपके मन को इतना भा रही है, कहीं वो आपको ज्यादा नुकसान तो नहीं पहुंचा रही है, या फिर उसके खाने से आपको कितने फायदे हो रहे हैं, इन सब चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए। क्योंकि लोगों की आम धारणा यही रही है कि आइसक्रीम हेल्थ के लिए ठीक नहीं होती, इसमें शुगर, फ्लेवर, कलर आदि मिलाए जाते हैं। आइसक्रीम कितनी खूबसूरत कलर की और फ्लेवर की होती है, जिसमें स्ट्रॉबेरी, वेनिला, ना जाने मैंगो, कितने फ्लेवर आ जाते हैं, जिसमें कलर का इस्तेमाल भी किया जाता है, जिनसे बीमारियां हो सकती हैं। कई लोगों ने, आपने ये सुना होगा कई लोगों कहते हुए कि आइसक्रीम से बचा बचना चाहिए, बचाव करना चाहिए, ज्यादा आइसक्रीम नहीं खानी चाहिए। वैसे हाल ही में कुछ रिसर्च में ये बात सामने आई है कि आइसक्रीम का हमारी सेहत पर अच्छा असर पड़ता है। वर्षों से आइसक्रीम को अनहेल्दी बताकर इसे लोगों को दूर रखने की कोशिश जारी रही है, लेकिन मन के आगे सब कुछ फेल हो गया है। हम आइसक्रीम खाना नहीं छोड़ते। शादी से लेकर हर सीजन तक आइसक्रीम का अलग ही एक मजा रहता है। लेकिन हकीकत आपको पता है क्या है? हकीकत यह है कि आइसक्रीम खाने से कई बीमारियां दूर भी होती हैं। जी हाँ, आपको हैरानी होगी, जो आइसक्रीम जिसके बारे में अलग ही धारणा बनी हुई है, उससे खाने से सेहत को आराम भी मिलता है, हमारी सेहत बेहतर बनी रहती है। आइसक्रीम खाने से हार्ट प्रॉब्लम का रिस्क कम होता है, पहली बात।
डेयरी प्रोडक्ट से बनी आइसक्रीम में मिल्क और फैट के मिलने से एक खास तरह की झिल्ली बनती है। इसकी खासियत ये है कि ये झिल्ली ब्लड में शुगर के जाने की रफ्तार को धीमा कर देती है। हम आप जो भी खाते हैं वो किस स्पीड से और कितने समय में शुगर, ब्लड शुगर ग्लूकोज में बदलता है, उसे ग्लाइसेमिक इंडेक्स से नापा जाता है। रिसर्च में बताया गया कि आइसक्रीम में ग्लाइसेमिक इंडेक्स वैल्यू कम होती है, यानी आइसक्रीम शुगर की रिलीज होने को कंट्रोल करती है, इसलिए हार्ट की बीमारी का रिस्क इससे कम होता है। तो पहली चीज, अगर आप हार्ट के मरीज हैं, आपको एक काफी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, ऐसे में अगर आप आइसक्रीम खा रहे हैं या फिर आपके, आपका आइसक्रीम खाने का मन हो रहा है तो आप बिल्कुल ना झिझकें। इससे आइसक्रीम खाने से आपका जो हार्ट है वो स्ट्रांग रहता है और आपके स्वास्थ्य को काफी मदद मिलती है स्वस्थ रहने के लिए। जी हाँ, आइसक्रीम के लो ग्लूसेमिक इंडेक्स के कारण डायबिटीज का रिस्क भी कम होता है। जी हाँ, जो लोग बोलते हैं कि आइसक्रीम खाने से जो है डायबिटीज का खतरा बढ़ जाता है, जिन्हें डायबिटीज होती है उन्हें आइसक्रीम नहीं खानी चाहिए, आइसक्रीम में शुगर ज्यादा होता है, तो उन लोगों के लिए बता देते हैं कि अगर आप डायबिटीज पेशेंट हैं तो आप आइसक्रीम खा सकते हैं। आइसक्रीम खाने से आपको बता दें ओवरवेट लोगों में डायबिटीज होने का खतरा कम पाया गया है। बावजूद इसके डायबिटीज के मरीजों को आइसक्रीम कम मात्रा में खानी चाहिए। पीजीआई आपको बता दें कि कई डॉक्टर ऐसे रहे हैं जिन्होंने इस पूरी बात की जानकारी हमें दी है, जिन्होंने बताया है कि आइसक्रीम में शुगर की मात्रा अधिक होती है, इसमें सैचुरेटेड फैट, ट्रांस फैट भी अधिक होता है, इसलिए डायबिटीज के मरीजों को आइसक्रीम नहीं खानी चाहिए, ऐसा कहा जाता है। जो डायबिटीज से पीड़ित होते हैं उन्हें इसकी जानकारी होनी चाहिए कि वे दिन भर में कार्बोहाइड्रेट की कितनी मात्रा ले रहे हैं। तो साफ तौर पर डायबिटीज के मरीजों को आइसक्रीम नहीं खाने की सलाह डॉक्टर दे रहे हैं। डॉक्टर बता रहे हैं कि आइसक्रीम आपको नहीं खानी है, लेकिन जिन आइसक्रीम में शुगर है आपको वो आइसक्रीम नहीं खानी है। अदरवाइज आप आइसक्रीम खा सकते हैं अगर आप डायबिटीज के पेशेंट हैं और आप ऐसी आइसक्रीम खा रहे हैं जिसमें जीरो शुगर है, उसमें कोई बुराई नहीं है, वो आपकी डायबिटीज के खतरे को भी थोड़ा कम कर देती है। क्या आप जानते हैं कि दांतों का कभी इलाज लोग कराने के लिए डॉक्टरों के पास जाया करते थे? दांत में जरा सा भी दर्द हुआ डेंटिस्ट के पास हम पहुंच जाते थे, और डेंटिस्ट कितनी फीस लेते हैं ये हम और आप जानते ही हैं। लेकिन दांत निकलवाने पर डेंटिस्ट मरीज को आधे घंटे तक आइसक्रीम खाने को कहते हैं, ये बात भी सच है। इसका कारण भी यही है, आपको बता दें कि आइसक्रीम पेन किलर का काम करती है। जी हाँ, अगर आपके भी मसूड़ों में, दांतों में दर्द रहता है तो आप भी आइसक्रीम खाने के बाद एक अलग ही साफ तौर पर एहसास जो आप फील करेंगे कि किस तरीके से आपके दांत निकलवाने पर मसूड़ों में सूजन जब आती है, दांत के आसपास के टिश्यूज को भी नुकसान उससे पहुंच जाता है, इसलिए इसमें दर्द भी होता है। आइसक्रीम कोल्ड साफ तौर पर कॉन्फ्रेंस का काम करती है। ये आपको ट्रांजिशन मेडिसिन जिस तरीके से ये आपके लिए बनती है, ये आपके जो दर्द होता है उसको सुन कर देती है। आप ठंडी आइसक्रीम खाते हैं तो आप महसूस करते हैं राहत, इसलिए डॉक्टर भी आपको आपके दांत की तकलीफ की वजह से आइसक्रीम खाने की सलाह भी दे देते हैं। आपको बता दें कि आइसक्रीम यहीं तक सीमित इसके लाभ नहीं है, आइसक्रीम के लाभ और भी कई हैं। जी हाँ, मेंटल हेल्थ को बूस्ट करती है आइसक्रीम। एक कप आइसक्रीम भी आपके मन मिजाज को दुरुस्त करती है। आप जब अच्छा फील नहीं कर रहे या फिर स्ट्रेस में हो तो आइसक्रीम आप खाएंगे और अपने मूड को आप जिस तरीके से देखेंगे आप भी हैरत में पड़ जाएंगे कि जब कहा जाता है आप स्ट्रेस में हैं, आपके मूड स्विंग्स हो रहे हैं, आपको परेशानी है, टेंशन में है, तो आप अच्छी चीजें खाएं और आइसक्रीम उनमें से एक है। आइसक्रीम नेचुरल कूलिंग एजेंट का काम करती है, इसलिए ये पेन रिलीफ और स्ट्रेस को दूर करती है। साथ ही दूध में ट्रिप्टोफैन होता है जो कि ब्रेन में हैप्पी हार्मोन्स सेरोटोनिन रिलीज करता है और वायरल फीवर में भी आइसक्रीम आप खा सकते हैं। आपने ये नहीं सुना होगा, लेकिन आपको बता दें कि अगर आपको वायरल फीवर है, सर्दी खांसी, गला खराब रहना या फिर बुखार आपको हो रहा है, तो आइसक्रीम नहीं खाने की सलाह लोग देते हैं, जबकि आइसक्रीम प्रोबायोटिक्स है जिसमें हेल्दी बैक्टीरिया होते हैं। इससे ना केवल इन, आपको इन्फ्लेमेशन में आराम मिलता है, बल्कि इसमें मौजूद प्रोटीन, मिनरल्स, एंटीऑक्सीडेंट्स और फ्लेरोड्यूट्स नाम के जितने भी सिस्टम्स होते हैं वो मजबूत हो जाते हैं। आपको बता दें कि प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए, जब प्रेगनेंसी में भी आइसक्रीम महिलाएं खाती हैं, कई महिलाओं के मूड डिसऑर्डर्स और डिप्रेशन का वो लोग सामना कर रही होती हैं, ऐसे में आइसक्रीम खाने से शरीर को एनर्जी मिलती है, इससे भरपूर प्रोटीन भी मिलता है। आइसक्रीम में कई तरह के फलों का पल्प मिलाया जाता है, स्ट्रॉबेरी, खजूर, अंजीर, अंगूर, पपीता, खरबूजा, पाइनएप्पल वाली आइसक्रीम टेस्टी तो नहीं होती है, बल्कि इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स की मात्रा भी ज्यादा होती है। तो आप समझ सकते हैं कि आइसक्रीम खाने के आपको इतने फायदे बता दिए गए। वो आइसक्रीम जो आपके दिल की रानी होती है, आप दिन हो या रात, अगर आइसक्रीम सामने है तो आप नहीं देखते। ऐसे में आइसक्रीम आपके लिए कितनी फायदेमंद है, आपके दांत के दर्द से लेकर आपके मूड स्विंग्स तक, आपके स्ट्रेस लेवल को कंट्रोल करने तक आइसक्रीम आपके लिए कितनी ज्यादा उपयोगी है कि आप अगर आइसक्रीम खा रहे हैं और सिर्फ स्वाद के लिए खा रहे हैं तो आपको बता दें ये स्वाद ही नहीं, ये आपके स्वास्थ्य के लिए भी काफी लाभदायक होती है। तो ऐसे ही तमाम टिप्स के लिए, तमाम जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहें। आप अपना और अपनों का ख्याल रखें। मेरे साथ बस इतना ही। देखते रहें इंडिया न्यूज। धन्यवाद।